Hey guys, welcome back to my channel. Maruti Suzuki India ने फाइनली उनकी नई all wheel drive SUV Grand Vitara को रिवील कर दिया है और कुछ दिनों पहले ही उन्होंने उनकी नई 2022 brezza को भी लॉन्च किया था। और मेरे एक व्यूअर ने ना मुझे कमेंट करके कहा कि भाई grand vitara और brezza का कंपैरिजन करो। पहले तो मैंने इस पर कुछ ज्यादा ध्यान नहीं दिया, पर जब मैंने ये कीवर्ड यूट्यूब पे सर्च किया तो मुझे पता चला कि काफी सारे लोग ये कंपेरिजन देखना चाहते हैं और इनकी प्राइस में भी ना कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है। brezza के टॉप मॉडल की प्राइस है 14 lakh rupees ex showroom India. वही grand vitara की प्राइस अभी तक रिवील नहीं हुई है, पर एक्सपेक्टेड है कि इसके टॉप मॉडल की प्राइस लगभग 20 लाख तक रहेगी। अब आप ये बोलोगे कि 14 लाख की गाड़ी का कंपैरिजन 20 लाख की गाड़ी से कैसे कर रहा है, तो 20 लाख रुपीज ना इसके हाइब्रिड मॉडल की प्राइस होगी। अगर हम 20 लाख में से 2 लाख रुपीज माइनस कर दे यानी 18 लाख रुपीज, तो ये प्राइस इसके पेट्रोल मॉडल की होगी विथ ऑल व्हील ड्राइव। और अगर हम इसके ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम की भी प्राइस को माइनस कर दे यानी 1.5 लाख रुपीस, तो brezza के non hybrid petrol without all wheel drive की प्राइस होगी 16.5 lakh rupees ex showroom India. ये ऐसी एक्सपेक्टेड प्राइस हो सकती है। तो इसमें 2.5 लाख रुपीस का डिफरेंस है, तो ये डिफरेंस कुछ ज्यादा माना नहीं जाता। तो आज की इस वीडियो में मैं नई brezza और grand vitara का कंपेरिजन करने वाला हूँ कि आपके लिए इन दोनों में से कौन सी कार बेस्ट रहेगी और आपको इन दोनों में से कौन सी कार खरीदनी चाहिए, और इनके सारे प्राइस का जस्टिफिकेशन ना मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो इसलिए कह रहा हूँ यार वीडियो को प्लीज यार लास्ट तक देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। बात करें इन दोनों कार्स के डायमेंशंस की, तो grand vitara में आपको 43-45 mm की लेंथ मिलती है, वही brezza में हमें 3995 mm की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो grand vitara की विड्थ है 1795 mm, वही brezza की विड्थ है 1790 mm। हाइट की बात करें तो grand vitara में आपको 1645 mm की हाइट मिलती है, वही brezza में आपको 1685 mm की हाइट मिलती है। और लास्ट व्हील बेस की बात करें तो grand vitara में आपको 2600 mm का व्हील बेस मिलता है, वही brezza में आपको 2500 mm का व्हील बेस मिलता है। तो डायमेंशन वाइज देखें तो ऑब्वियसली grand vitara brezza से थोड़ी बड़ी है, बस grand vitara में आपको brezza के मुकाबले हाइट थोड़ी कम मिलती है। अब बात करें इन दोनों कार्स के टायर साइज की, तो grand vitara के बेस वेरिएंट्स में आपको 17 इंचेस की स्टील व्हील्स और इसके टॉप वेरिएंट्स में आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। वही अपनी brezza के बेस वेरिएंट में आपको 16 इंचेस के स्टील व्हील्स और इसके टॉप वेरिएंट्स में आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। और अलॉय व्हील्स के डिजाइन की बात करें ना, तो मुझे दोनों कार्स के अलॉय व्हील्स की डिजाइन पसंद नहीं आई है। अब बात करें इन दोनों कार्स के इंजन स्पेक्स की, तो नई brezza और grand vitara इन दोनों कार्स में आपको बस पेट्रोल इंजन का ऑप्शन मिलता है। यानी अगर किसी बायर को डीजल कार लेनी हो तो उसके लिए ना तो grand vitara है ना तो brezza. पर अगर कोई बायर बस डीजल कार इसलिए ले रहा है कि उसको ज्यादा माइलेज मिले, तो यार ये देखो जितना नॉर्मल कार्स ना डीजल में माइलेज देती है उतना माइलेज तो मारुति की कार पेट्रोल में दे देती है। तो पेट्रोल इंजन की बात करें तो grand vitara में आपको एक 1.5 लीटर का 4 cylinder naturally aspirated K fifteen C dual jet petrol engine मिलता है, producing around 103 PS of power and 136 Nm of torque. और इस इंजन के साथ आपको ऑल व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन मिलता है। और सेकंड इंजन जो आपको grand vitara में मिलता है वो है एक 1.5 लीटर का hybrid engine developed by Toyota. ये इंजन प्रोड्यूस करता है 92 PS of power and 122 newton metres of torque और हाइब्रिड मोड में ये 80 PS की पावर और 141 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है।
वही brezza में भी आपको एक grand vitara वाला ही सेम 1.5 लीटर का K fifteen C petrol engine मिलता है, producing same 103 PS of power and 136 newton metres of torque. और grand vitara और brezza इन दोनों कार्स में आपको 5 स्पीड का मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक दोनों गियरबॉक्स के ऑप्शन मिलते हैं। और grand vitara का जो हाइब्रिड वाला इंजन है उसमें आपको बस एक सीवीटी ऑटोमेटिक गियरबॉक्स का ऑप्शन मिलता है। और यार मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि जैसे brezza एक सेगमेंट नीचे की कार है और grand vitara उससे एक सेगमेंट ऊपर की, और इन दोनों कार्स में आपको सेम ही इंजन मिलता है, पर यार मारुति ने ना grand vitara के इंजन में थोड़ी ज्यादा पावर देनी चाहिए थी कंपेयर टू brezza. इन दोनों कार्स में आपको सेम सी ही पावर मिलती है इन पेट्रोल इंजन। खैर छोड़ो, और अब इनकी सीटिंग कैपेसिटी और फीचर की बात करें तो सीटिंग वाइज तो देखो ये दोनों कार ही फाइव सीटर है और इनमें पांच लोग एकदम आराम से भी बैठ सकते हैं। पर ना जैसे grand vitara की लेंथ brezza से थोड़ी ज्यादा है तो grand vitara में आपको brezza के कंपेरेटिवली थोड़ी ज्यादा स्पेस और बूट स्पेस मिलेगी। और फीचर्स की बात करें तो नई grand vitara में आपको panoramic sunroof, heads up display, digital instrument cluster, wireless charger, next generation Suzuki Connect, 8 inch की smart play pro plus touchscreen infotainment system, automatic AC, cruise control, paddle shifters और सुजुकी ऑल ग्रिप सिलेक्ट, मतलब बेसिकली ड्राइविंग मोड सी जिसमें आपको ऑटो, स्पोर्ट्स, स्नो और लॉक मोड्स मिलते हैं। वही brezza में आपको electric sunroof, heads up display, 360 degree parking camera, smart play pro plus touchscreen infotainment system, next generation Suzuki Connect, ambient lighting, rear AC vents, flat bottom steering wheel और वायरलेस चार्जर, ये सारे फीचर्स मिलते हैं। और ना यार मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि मारुति सुजुकी ने उनकी brezza और grand vitara में लगभग सारे ही सेम से फीचर्स दिए हैं, बस grand vitara में आपको पैनोरामिक सनरूफ और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर एक्स्ट्रा मिलते हैं और बाकी जितने भी फीचर्स आपको grand vitara में मिलते हैं वो सारे फीचर्स आपको brezza में भी मिलते हैं। अब बात करें दोनों कार्स की सेफ्टी की तो नई brezza को 4 स्टार्स की सेफ्टी रेटिंग मिलती है, वही grand vitara में आपको 4 नहीं तो 5 स्टार्स की सेफ्टी रेटिंग मिलेगी इन ग्लोबल एनकैप। और अगर हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो नई grand vitara में आपको सुजुकी का टेक प्लेटफॉर्म मिलता है जो कि उनकी इंटरनेशनल कार्स में भी यूज होता है। साथ ही में इसमें आपको 6 airbags, tyre pressure monitoring system, 360 degree parking camera, hill descent control with hill hold assist, ये सारे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। वही brezza में भी आपको 6 airbags, electronic stability program, antilock braking system with electronic brake force distribution and brake assist, hill hold assist, ये सारे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। तो अब बात करें इन दोनों कार्स की प्राइस की तो नई grand vitara की प्राइस अभी तक तो रिवील नहीं हुई है, पर एक्सपेक्टेड है कि इसके बेस मॉडल की प्राइस स्टार्ट होगी फ्रॉम 11 और 12 lakhs and the top model of Grand Vitara hybrid में cost 20 lakh rupees ex showroom India. और जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि मैं इसकी प्राइस की जस्टिफिकेशन आपको एंड में बताऊंगा, तो बस थोड़ी देर रुकना। वही brezza की प्राइस स्टार्ट होती है from 8 lakh and the top model of new Brezza cost 14 lakh rupees ex showroom India. तो आते हैं अपने वीडियो के फाइनल पॉइंट पे कि आपको इन दोनों में से कौन सी कार खरीदनी चाहिए। तो देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ कि इन दोनों कार्स का ना कोई कंपैरिजन का सेंस नहीं बनता है। grand vitara brezza से एक सेगमेंट ऊपर की कार है, पर अगर हम थोड़ा डीप में देखें ना तो इन दोनों कार्स में आपको लगभग सेम से ही फीचर्स और सेम सा ही इंजन मिलता है। और जैसे नई brezza के टॉप मॉडल की प्राइस है 14 lakh rupees ex showroom India, और जो नई grand vitara है उसकी प्राइस तो अभी तक रिवील नहीं हुई है, पर एक्सपेक्टेड है कि इसके टॉप मॉडल की प्राइस 20 लाख तक जाएगी। पर मैं इसको 20 लाख वाली grand vitara के साथ तो कंपेयर नहीं करने वाला, 20 लाख तो उसके हाइब्रिड मॉडल की प्राइस होगी। जो नॉर्मल पेट्रोल इंजन वाली brezza है उसके टॉप मॉडल की प्राइस लगभग 18 लाख रुपीस रहेगी with all wheel drive system. और अगर हम non all wheel drive Grand Vitara को कंपेयर करें तो आप 18 लाख रुपीस में से लगभग 1.5 लाख रुपीस माइनस कर देना, यानी लगभग 16.5 lakh rupees ex showroom India. यानी नई brezza के petrol top model without all wheel drive की प्राइस हो सकती है 16.5 lakh rupees ex showroom India, यानी इससे तीस चालीस हजार कम ज्यादा भी हो सकती है। पर अगर हम ऐसे एवरेज देखें ना तो चलो 16.5 लाख लेकर ही चलते हैं। तो अगर आप ऐसा देखें तो अब grand vitara और brezza के प्राइस में बस 2.5 लाख रुपीस का डिफरेंस आ रहा है। और अगर आपके लिए 2.5 लाख रुपीस इतने ज्यादा मायने नहीं रखते हैं तो आप grand vitara ही ले लेना, क्योंकि इसमें आपको panoramic sunroof, digital instrument cluster, एक बड़ी टायर साइज और एक बड़ी सेगमेंट की कार मिल रही है। और ना brezza बहुत कॉमन सी भी हो गई है, तो अगर आप क्राउड में स्टैंड आउट करना चाहते हो तो आपके लिए grand vitara बढ़िया रहेगी। और ना अगर मुझे भी इन दोनों में से कोई एक कार लेनी होती और इनके प्राइस में भी ना लगभग 3 लाख तक का गैप रहता तो फिर भी मैं grand vitara ही ले लेता। पर अगर जो grand vitara है मतलब पेट्रोल वाली विदाउट ऑल व्हील ड्राइव, उसकी प्राइस अगर brezza से 4 या तो फिर 4.5 लाख रुपीस से ज्यादा डिफरेंस रहा तो फिर मैं brezza ही ले लेता। बाकी मुझे तो इन दोनों कार्स में से ज्यादा तो grand vitara ही पसंद आई है। तो फिर यही था आज की इस वीडियो में, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज यार लाइक करना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।